दोस्तों RBI ने यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक नई सर्विस लॉन्च की है जिसका नाम है 123pay, जिसके जरिए आप बिना इंटरनेट के किसी के साथ भी डिजिटल पेमेंट का लेन देन कर सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम ये 123pay service के बारे में सारी जानकारी देंगे कि किस तरीके से आप इस सर्विस का उपयोग कर सकते हो। सो नमस्कार दोस्तों, jaggugyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों RBI ने यह सर्विस खासकर फ्यूचर फोन धारकों को ध्यान में रखकर बनाई है। फ्यूचर फोन यानी कि छोटे फोन जिसमें इंटरनेट का उपयोग नहीं होता, उसे ध्यान में रखकर इस सर्विस को लॉन्च किया है। दोस्तों एक आंकड़े के मुताबिक भारत में करीब 40 करोड़ लोग अभी भी फ्यूचर फोन का उपयोग करते हैं और इन फ्यूचर फोन में इंटरनेट की सुविधा ना होने के कारण ये सारे लोग अभी भी यूपीआई जैसी सर्विस का लाभ नहीं ले सकते और आज भी ये सारे लोग छोटे मोटे कामों के लिए बैंक के चक्कर काटते रहते हैं। लेकिन अब RBI ने इन सारे लोगों की परेशानी को दूर करने के लिए और सबको डिजिटल बनाने के लिए अपनी यह 123pay service launch की है। अब यह 123pay service का लाभ उठाकर कोई भी लोग बिना किसी इंटरनेट के किसी को भी डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं। इन डिजिटल पेमेंट करने के लिए RBI ने एक कॉमन लाइब्रेरी बनाई है जिसमें फीचर फोन उपयोगकर्ताओं को शामिल किया गया है, जिसे अब कोई भी लोग बिना इंटरनेट और बिना स्मार्टफोन के भी कहीं से भी डिजिटल पेमेंट का लेन देन कर सकेंगे। और दोस्तों ये सुविधा स्मार्टफोन पे भी काम करेगी और फ्यूचर फोन पे भी काम करेगी, यानी कि सभी यूजर्स इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं। दोस्तों इस सर्विस का उपयोग करने के लिए अपने मोबाइल को अपने बैंक अकाउंट के साथ लिंक करना होगा और उसके बाद अपने फोन से लेन देन करने के लिए अपने डेबिट कार्ड की मदद से अपना यूपीआई पिन सेट करना होगा। जिस तरीके से आप स्मार्टफोन में फोन पे, गूगल पे में पिन सेट करते हो, उसी तरीके से यहाँ पर आपको एक यूपीआई पिन सेट करना होगा। और उसके बाद जब भी आप पेमेंट का भुगतान करोगे तो वहां पर आपको यह पिन पूछा जाएगा। सिर्फ आप यूपीआई पिन के जरिए कहीं भी लेन देन कर सकोगे। दोस्तों 123pay में आपको 4 तरीके का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप 4 तरीके से डिजिटल पेमेंट का लेन देन कर सकते हो। जिसमें पहला ऑप्शन है कि आप आईवीआर के थ्रू पेमेंट कर सकोगे। इस आईवीआर में आप सिंपल 3 स्टेप में पेमेंट कर सकोगे, जिसमें यहाँ पर दोस्तों स्क्रीन पर आप देख सकते हो इन्होंने बताया है कि कॉल करो, चूज करो और पे करो। सिर्फ इन 3 स्टेप को फॉलो करके आप आईवीआर के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। आईवीआर के थ्रू पेमेंट करने के लिए दोस्तों आपको स्क्रीन में ये दोनों नंबर दिखाई देंगे। इनमें से कोई भी एक नंबर पर आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसे कॉल करना है। उसके बाद वहां पर आपसे कुछ ऑप्शन पूछे जाएंगे कि आप क्या मनी ट्रांसफर करना चाहते हो, अपना बैलेंस चेक करना चाहते हो या रिचार्ज करना चाहते हो, ऐसे कुछ ऑप्शन पूछे जाएंगे। इनमें से आपको जो भी ऑप्शन चूज करना है उसे चूज कर लेना होगा। उसके बाद अगर आप मनी ट्रांसफर करना चाहते हो तो वहां पर सामने वाले का बैंक अकाउंट नंबर और IFSC code पूछा जाएगा और लास्ट में आपको अपना यूपीआई पिन एंटर करना होगा और आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। दोस्तों आप इन दोनों नंबर में से किसी भी एक नंबर पर आप कॉल करोगे तो अगर आपके नंबर पर यूपीआई वाला सिस्टम इनेबल नहीं है तो वहां पर आपको वो इनेबल करने को बोलेगा, जिसमें आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर देना है, IFSC code देना है, अपने बैंक का नाम देना है और अपने एटीएम का लास्ट का 4 डिजिट देना है, तो आपका यूपीआई इनेबल हो जाएगा। और उसके बाद आपका यूपीआई पिन सेट करके आप आसानी से आईवीआर के थ्रू डिजिटल पेमेंट कर सकोगे।
अब दोस्तों यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है कि फ्यूचर फोन ऐप बेस्ड पर आप पेमेंट कर सकोगे, जिसमें कि कुछ फ्यूचर फोन में ऐप दिए जाते हैं। जैसे कि मान लो जियो का अगर आपके पास फोन है तो उस पर आपको भीम ऐप दिया जाता है, तो उसके थ्रू भी आप यहाँ पर लेन देन कर सकोगे। उसके बाद दोस्तों तीसरा ऑप्शन है कि मिस कॉल पे आप किसी को भी पेमेंट कर सकोगे, जिसमें आपको सिर्फ मिस कॉल करना होगा। उसके बाद वहां सामने से आपको कॉल आएगी, उसमें बताए गए ऑप्शन को चूज करके आप पेमेंट कर सकोगे। और उसके बाद दोस्तों लास्ट ऑप्शन है ध्वनि आधारित पेमेंट करना, जिसमें ध्वनि आधारित डिवाइस पर अपना फ्यूचर फोन टैप करके आप पेमेंट कर सकोगे। यानी कि किसी किसी शॉप पर आपको ये ध्वनि आधारित डिवाइस देखने को मिल जाएगा, वहां पर सिर्फ अपना फ्यूचर फोन को टैप करना है और उसके बाद आप पेमेंट कर सकोगे। तो दोस्तों ये टोटल 4 ऑप्शन आपको मिलेंगे, जिसके थ्रू आप बिना इंटरनेट के और बिना स्मार्टफोन के भी डिजिटल पेमेंट कर सकोगे। दोस्तों इन चारों के अलावा एक और भी ऑप्शन है जहां से आप सिर्फ SMS के जरिए कहीं पर भी डिजिटल पेमेंट कर सकोगे। और दोस्तों ये ऑप्शन सबसे आसान और सबसे अच्छा ऑप्शन है। SMS के जरिए डिजिटल पेमेंट करने के लिए आपको अपने फोन में टाइप करना होगा *99# और कॉल करना होगा, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपको 7 ऑप्शन मिलेंगे। इन 7 काम आप यहाँ से कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ से सेंड मनी कर सकते हो, रिक्वेस्ट मनी भी कर सकते हो, अपना बैलेंस भी चेक कर सकते हो, अपनी प्रोफाइल चेक कर सकते हो, फंडिंग रिक्वेस्ट कर सकते हो, ट्रांजैक्शन कर सकते हो और यूपीआई पिन भी सेट कर सकते हो यहाँ से आप। दोस्तों इनमें से आपको जो भी काम करना है उस नंबर को आपको यहाँ पर टाइप करना है और सेंड पर क्लिक करना है। जैसे कि अगर आपको किसी को मनी सेंड करनी है तो यहाँ पर एक डायल करना है और सेंड पर क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पर 5 ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जिसमें आपको बताना है कि आप मोबाइल नंबर के थ्रू मनी ट्रांसफर करना चाहते हो, यूपीआई आईडी के थ्रू मनी ट्रांसफर करना चाहते हो या अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड से मनी ट्रांसफर करना चाहते हो। तो आपको जिसको भी मनी ट्रांसफर करनी है उसका अगर यूपीआई लिंक मोबाइल नंबर है तो आप मोबाइल नंबर एंटर करके भी यहाँ से आप मनी ट्रांसफर कर सकते हो, उसकी यूपीआई आईडी से भी आप मनी ट्रांसफर कर सकते हो और उसका अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड से भी मनी ट्रांसफर कर सकते हो। अगर आपको अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड से सामने वालों को मनी ट्रांसफर करनी है तो यहाँ पर आपको 5 नंबर डायल करके सेंड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको उसका आईएफएससी कोड एंटर करना है और सेंड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको उसका अकाउंट नंबर एंटर करना है और सेंड पर क्लिक करना है। तो अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अमाउंट एंटर करनी है कि कितनी अमाउंट आप उसे भेजना चाहते हो। उसके बाद सेंड करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों अगर आप उसको रिमार्क देना चाहते हो, यानी कि कोई मैसेज सेंड करना चाहते हो इस मनी के साथ, तो वहां पर आपको एंटर कर देना है, अन्यथा आप यहाँ पर एक डायल करके इसे स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद सिंपली सेंड पर क्लिक कर देना है तो आपके सामने कंफर्मेशन आ जाएगा, जिसमें सामने वाला का अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड सब दिख जाएगा। उसे एक बार कंफर्म कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यूपीआई पिन एंटर करना है और सेंड पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही सेंड करोगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और आपकी मनी सक्सेसफुली सेंड हो जाएगी और आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सेव कॉन्टेक्ट और एग्जिट। अगर आप इस अकाउंट नंबर को सेव करना चाहते हो, अगर आप बार बार आपको उसको मनी ट्रांसफर करने की जरूरत है तो आप इसे सेव कर सकते हो। तो इसे सेव करने से फायदा यह होगा कि अगर आप जब भी दूसरी बार इस अकाउंट नंबर पे मनी ट्रांसफर करोगे तो आपको बार बार अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डालने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास सेव रहेगा तो आप डायरेक्ट मनी सेंड कर सकोगे। तो अगर आप सेव करना चाहते हो तो यहाँ पर 1 डायल करके सेंड पर क्लिक कर देना है।
अन्यथा 2 डायल करके एग्जिट हो जाना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप सिंपली SMS के थ्रू भी किसी को भी डिजिटल पेमेंट यानी मनी ट्रांसफर कर सकते हो। हाँ, लेकिन दोस्तों SMS के थ्रू भी मनी ट्रांसफर करने के लिए आपके मोबाइल नंबर पर UPI enable होना चाहिए और बैंक लिंक मोबाइल नंबर से ही आपको SMS करना होगा, तभी आप किसी को भी मनी ट्रांसफर कर सकोगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।